हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम क्लास टेंथ में जो केमिस्ट्री का पहला चैप्टर है रासायनिक अभिक्रिया करके, उसमें बैलेंस कैसे किया जाता है रासायनिक अभिक्रियाओं को, उसको सीखेंगे। तो रासायनिक अभिक्रिया में दो पक्ष होते हैं, एक जो इस ओर होता है इसको कहा जाता है अभिकारक, हिंदी में कहते हैं अभिकारक, इंग्लिश में कहा जाता है रिएक्टर। और जो तीर के इस पार वाले होते हैं इसे कहा जाता है उत्पाद, यानी इंग्लिश में कहते हैं प्रोडक्ट। तो पहली बात, तीर जो है, तीर के बाएँ वाला जो हिस्सा है इसे कहते हैं उत-, अ, अभिकारक, और तीर के दाहिने वाला जो हिस्सा है इसे कहते हैं उत्पाद यानी कि प्रोडक्ट। तो जो मास का नियम है, जो द्रव्यमान का नियम है, द्रव्यमान का नियम ये कहता है कि किन्हीं दो या दो से ज़्यादा अभिकारकों को मिला करके अगर हम कोई उत्पाद बनाते हैं तो उस उत्पाद का द्रव्यमान और अभिकारक का द-, अ, द्रव्यमान दोनों बराबर होना चाहिए। जैसे मानो एग्जांपल में कि हम, अम, एक किलो लेते हैं पानी, ठीक है, वाटर लिए, डब्ल्यू फॉर वाटर, और, अ, मान लो कि एक किलो लिए चीनी, हालाँकि ऐसा कहीं होता नहीं है लेकिन मान लो, तो दोनों को मिला के हम बनाए शरबत। तो शरबत का द्रव्यमान क्या होगा, दो किलो होगा। यानी इस ओर जो है ये अभिकारक है, जो पानी है और चीनी है ये दोनों अभिकारक हैं, जो इस ओर बना उसे कहा जाएगा उत्पाद, यानी प्रोडक्ट क्या बना मिला करके। तो अभिकारक का जो द्रव्यमान है जितना है, दो किलो हुआ, एक किलो पानी एक किलो चीनी, उतना ही द्रव्यमान का शरबत बनेगा। इसे कहते हैं द्रव्यमान के सात्यता का नियम या द्रव्यमान के साम्यता का नियम, ठीक। तो ऐसे यहाँ पर है, ये जो अभिकारक वाला पक्ष है इसका जो द्रव्यमान है, जो इसका मास है, वो बराबर होना चाहिए उत्पाद के मास के, यानी जितना मास उत्पाद का है। अब इसको हम कैसे बैलेंस करते हैं, तो एक एक एलिमेंट हम लेते हैं बाएँ ओर के, जैसे हम हाइड्रोजन को लिए, हाइड्रोजन एक एलिमेंट है, तो हाइड्रोजन ये और यहाँ भी हाइड्रोजन है, दोनों हाइड्रोजन को जोड़ लेंगे कि दोनों हाइड्रोजन मिला करके कितने हैं। यहाँ पर हाइड्रोजन भी उतने ही होने चाहिए। ऐसे यहाँ पर नाइट्रोजन, एन फॉर नाइट्रोजन, अ, कितने हैं बाएँ पक्ष में, तो दाएँ पक्ष में भी उतने ही नाइट्रोजन होने चाहिए। इसे हम कहते हैं संतुलन करना, बैलेंस करना। तो एक एक देखते हैं। जैसे बाएँ पक्ष में पहले हम देखें, अगर हाइड्रोजन एक यहाँ पर है और दो यहाँ पर हैं, जैसे ओ एच ऐसे लिखा हुआ ओ एच और बाहर ट्वाइस, इसका मतलब ऑक्सीजन भी दो है, हाइड्रोजन भी दो है। तो अगर बाएँ पक्ष में हम जोड़ेंगे तो दोनों मिलाकर जोड़ेंगे, तो हाइड्रोजन एक यहाँ पर मिल गया, दो हाइड्रोजन ये हो गया, यानी बाएँ पक्ष में अभिकारक पक्ष में हाइड्रोजन हो गए तीन, तो हाइड्रोजन यहाँ भी तीन होने चाहिए।
जबकि यहाँ पर हाइड्रोजन दिख रहा है कितना, दो है हाइड्रोजन। तो तीन कैसे बनाएं इसको? अगर हम यहाँ मल्टीप्लाई कर दें दो का, किसका, दो का, तो हाइड्रोजन हो गए चार, लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन कितना है, तीन था। अगर यहाँ भी दो लगा दें तो हाइड्रोजन हो गए दो, और हाइड्रोजन ये दो था ही, तो दो दो चार, यानी बाएं पक्ष में हाइड्रोजन हो गए चार और दाएं पक्ष में भी हाइड्रोजन हो गए चार। तो हाइड्रोजन बैलेंस कर लिए, कैसे, यहाँ पर दो लगा करके और यहाँ पर दो लगा करके। फिर नाइट्रोजन देखें, नाइट्रोजन एक है यहाँ, यहाँ नाइट्रोजन, अम, देखिए नाइट्रोजन तो यहाँ पर दो है, एन ओ थ्री का होल ट्वाइस है, यानी एन पर भी दो है और ओ थ्री पर दो है। तो नाइट्रोजन यहाँ पर हो गए एक नहीं बल्कि दो, जो आगे दो लगा हुआ है ये दो सभी के लिए, दो हाइड्रोजन भी हो गया, दो नाइट्रोजन भी हो गया और ऑक्सीजन हो गए बल्कि छः, तीन यहाँ से और दो यहाँ से। तो नाइट्रोजन दो यहाँ मिल गया और नाइट्रोजन दो यहाँ पर है ही। ऑक्सीजन देखेंगे अब, ऑक्सीजन यहाँ पर तीन, ये यहाँ पर तीन लगा हुआ है और तीन दूनी छः। अगर नीचे कोई गिनती लिखा हुआ है और सामने कोई गिनती लिखा हुआ है तो इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी ऑक्सीजन तीन ये है और दो आगे लगा हुआ है, तीन दूनी छः, और ऑक्सीजन यहाँ पर दो पहले से ही है, यानी ऑक्सीजन है आठ, बाएं पक्ष में ऑक्सीजन है आठ, और दाएं पक्ष में ऑक्सीजन कितने हैं, तीन ये हैं और तीन बाहर भी दो हैं, तो इसका भी हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, तीन दूनी छः, तो हाइड्रोजन छः यहाँ पर हो गया और दो हाइड्रो दो ऑक्सीजन यहाँ पर है ही। आगे जो हम दो लगाए थे वो दो हाइड्रोजन के लिए भी है, दो ऑक्सीजन के लिए भी है। तो ऑक्सीजन यहाँ पर कितने हो गए, ऑक्सीजन यहाँ पर भी हो गए आठ, तीन दूनी छः यहाँ से और दो यहाँ से, छः दो आठ। कैल्शियम देखेंगे, अब कैल्शियम एक है, यहाँ पर कैल्शियम एक है तो बैलेंस है पहले से ही, ऑक्सीजन बैलेंस कर ही चुके हैं, हाइड्रोजन बैलेंस कर ही चुके हैं। तो इस प्रकार से एक बार फिर से हम देख लें, हाइड्रोजन यहाँ पर एक है और ये दो है, दो एक तीन हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन दो ही है, तो हम यहाँ पर अगर दो लगा दें तो हाइड्रोजन दो हो गया ये और दो हाइड्रोजन ये चार, और यहाँ पर दो लगा देंगे अगर हम तो हाइड्रोजन यहाँ भी हो गया चार। ठीक है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन दो है, ये आगे वाला दो सभी के लिए माना जाएगा, यानी हाइड्रोजन भी दो, नाइट्रोजन भी दो, ऑक्सीजन तीन पहले से है तो ऑक्सीजन तीन दूनी छः हो गया, तो नाइट्रोजन दो यहाँ पर है, इस ओर नाइट्रोजन दो है, देखिए ये नाइट्रोजन दो है।
अब ऑक्सीजन देखेंगे, ऑक्सीजन तीन ये है और दो सामने, तो तीन दूनी छः, इसका मल्टीप्लाई करते हैं। कभी ऐसी स्थिति हो कि नीचे लिखा हुआ है सामने लिखा हुआ है तो मल्टीप्लाई करते हैं। तो ऑक्सीजन छः ये हो गया और दो ऑक्सीजन यहाँ पर है, तो छः दो आठ ऑक्सीजन बाएँ पक्ष में है। दाएँ पक्ष में भी ऑक्सीजन आठ होना चाहिए, तो तीन दूनी छः, छः ये है और दो ऑक्सीजन यहाँ पर है, छः दो आठ। फिर कैल्शियम आ गया, कैल्शियम एक है यहाँ पर, कैल्शियम यहाँ पर भी एक है। ऑक्सीजन हाइड्रोजन पहले ही बैलेंस कर चुके हैं, तो इस प्रकार से यहाँ पर दो लगा देंगे, यहाँ पर दो लगा देंगे और बैलेंस हो जाएगा। अब करते हैं अगला। अगले में यहाँ सोडियम एक है, बाएँ पक्ष में देखेंगे पूरा सोडियम एक है, यहाँ सोडियम दो है, तो सिंपल से यहाँ दो लगा देंगे आगे, तो सोडियम दो हो गया, यहाँ भी सोडियम दो हो गया, ठीक है। ऑक्सीजन कितने हैं, ऑक्सीजन ये दो हो गया यहाँ पर और चार ये है, तो चार दो छः ऑक्सीजन है बाएँ पक्ष में। दाएँ पक्ष में ऑक्सीजन कितने हैं, चार यहाँ पर ऑक्सीजन है, तो यहाँ हम दो लगा देंगे, तो दो ऑक्सीजन ये हो गया, तो चार ये, चार दो छः ये, और यहाँ भी कितने हैं, चार ये और चार दो छः ये, तो छः ऑक्सीजन यहाँ पर हो गए, छः ऑक्सीजन यहाँ पर हो गए। फिर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन है ये दो और यहाँ पर दो, तो दो दो चार हाइड्रोजन है बाएँ पक्ष में। दाएँ पक्ष में भी हाइड्रोजन चार है, एक नीचे दो लिखा हुआ है, एक सामने दो, तो दो दूनी चार, हाइड्रोजन चार हो गए। सल्फर एक है, सल्फर यहाँ पर एक है, बैलेंस है। ऑक्सीजन पहले बैलेंस कर चुके हैं, तो फिर से देख लें कैसे बैलेंस किया। सोडियम एक है, यहाँ पर सोडियम दो है, तो आगे दो लगा दिए, सोडियम दो दो बैलेंस हो गया। ऑक्सीजन यहाँ पर कितने हैं, दो तो ये हैं और चार ये हैं, तो चार दो छः हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन कितने हैं, चार ये हैं और यहाँ पर एक ही है, तो अगर दो आगे लगा दें तो ऑक्सीजन हो गए दो और ये चार, चार दो छः। हाइड्रोजन कितने हैं यहाँ पे, हाइड्रोजन यहाँ पर दो हैं और ये दो, दो दो चार हाइड्रोजन बाएँ पक्ष में है। दाएँ पक्ष में भी हाइड्रोजन चार होने चाहिए, जो कि है। यहाँ पे देखिए दो दूनी चार हाइड्रोजन, ये नीचे वाला दो और सामने वाला दो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, गुणा कर लेते हैं, तो चार दो, दो दूनी चार हाइड्रोजन यहाँ पर हो गया। सल्फर एक है, यहाँ सल्फर एक है, बैलेंस है। ऑक्सीजन बैलेंस कर ही चुके पहले ही, तो इस प्रकार से यहाँ पर दो लगाएंगे और यहाँ पर दो लगाएंगे और बैलेंस कर लेंगे। अगला करते हैं बैलेंस। बाएं पक्ष में एक एक देखेंगे और दाएं पक्ष में एक एक देखते जाएंगे, जहां बैलेंस नहीं होगा बैलेंस कर लेंगे। तो सोडियम एक है, यहाँ सोडियम एक है, तो बैलेंस पहले से ही है। क्लोरीन एक है, क्लोरीन एक है, बैलेंस है। चांदी एजी माने सिल्वर एक है, यहाँ पर सिल्वर एक है तो बैलेंस है। नाइट्रोजन एक है, नाइट्रोजन एक है, बैलेंस है। ऑक्सीजन तीन है, ऑक्सीजन तीन है, बैलेंस है। यानी पहले से ही बैलेंस है, इसको बैलेंस करने की आवश्यकता नहीं है। फिर अगला बाएँ पक्ष में एक एक एलिमेंट देखेंगे और दाएँ पक्ष में एक एक एलिमेंट देखेंगे। तो यहाँ बी ए एक है, यहाँ बी ए एक है, बैलेंस है। यहाँ क्लोरीन दो है, यहाँ क्लोरीन एक है, तो आगे हम दो लगा देंगे तो क्लोरीन हो गया दो, बैलेंस हो गया। हाइड्रोजन दो है, यहाँ हाइड्रोजन भी दो हो गया, देखिए ये जो हाइड्रोजन है ये दो हो गया, क्योंकि आगे वाला दो सभी के लिए दो है, दो हाइड्रोजन भी हो गया, दो क्लोरीन भी हो गया आगे दो लगाने से। तो यहाँ क्लोरीन दो था, यहाँ भी क्लोरीन हम दो बना लिए आगे दो लगा करके। हाइड्रोजन दो यहाँ पर है, हाइड्रोजन यहाँ भी दो हो गया, तो ये बैलेंस हो गया इस प्रकार से। यहाँ खाली दो लगाएंगे बैलेंस हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने निम्न रासायनिक समीकरणों को संतुलित कीजिए कर लिया। नमस्कार, जय हिंद।